Hello everyone here on my channel JANKARI HITT, myself Hit Abhilashi Sharma. आज हम बड़ा इंपॉर्टेंट इशू जो ACCOUNTANCY है, स्पेसिफिकली जो 11th class commerce के स्टूडेंट्स हैं उनसे रिलेटेड Bills Of Exchange के कॉन्सेप्ट पर बात करेंगे। Bills Of Exchange के जो Basic कंटेंट्स हैं, just like features, parties involved in bills of exchange, specimen और format of bills of exchange, days of grace, due date, how to calculate due date, promissory notes, ये सारे कंटेंट्स के बारे में आज की वीडियो में बात करेंगे। Let's move ahead to discuss all these concepts one by one. तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट अलर्ट्स, वीडियो को कंप्लीट देखें, एंड तक देखें, अपने डिवाइस पर फुल स्क्रीन कर कर देखें और ईयरफोन या हेडफोन को यूज करें, तभी कंटेंट कंप्लीटली आप समझ पाओगे। तो स्टूडेंट्स बात करते हैं आज का जो Basic कंटेंट है उससे शुरू करते हैं। Bills Of Exchange क्या है? It's an instrument in writing, ध्यान से, it's an instrument in writing containing an unconditional order signed by the maker directing a certain person to pay sum of money only to or to the order of certain person or to the bearer of the instrument. थोड़ा लंबी होगी कॉन्सेप्ट, इसको थोड़ा ब्रेकअप करके समझते हैं। ये एक औजार है भाई, फाइनेंशियल औजार, इन राइटिंग लिखा हुआ एक ऐसा डॉक्यूमेंट है, एक ऐसा कागज पत्र है लिखा हुआ जिसमें एक अनकंडीशनल ऑर्डर दिया जाता है लिखने वाले द्वारा साइन करके। डायरेक्टिंग अ सर्टेन पर्सन, एक व्यक्ति को ऑर्डर करता है, डायरेक्ट करता है कि वो कुछ पैसे पे करे उसको या उसके ऑर्डर के अनुसार जिसको भी कहेगा उसको ये अमाउंट पे करेगा। साथ में आप आगे बढ़ेंगे, इसलिए पे करेगा क्योंकि आप उसके रिगार्डिंग वैल्यू पहले प्राप्त कर चुके हैं। ये मैं आपको आगे बताता हूं क्या मतलब है इसका। ये जो Bills Of Exchange की डेफिनेशन है, ये negotiable instrument act under section 5 के अंडर दी गई है। ये इंस्ट्रूमेंट जो एक्ट है, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट, ये दो पार्टीज के बीच में जब कोई फाइनेंशियल बाइंडिंग होती है उसको लीगल रूप देने के लिए ये काम करता है, ये जो एक्ट है। अगर कोई पार्टी उससे बाहर निकलने की कोशिश करती है तो वो लीगली जिम्मेवार होगी, ये ध्यान रखना। Bills Of Exchange के बारे में आगे बात करते हैं about the features of bills of exchange. It should be in writing, yes, लिखती होता है ये। It is an order to make payment. इसमें जो बनाने वाला है ना, इसको तैयार करने वाला, इसका मेकर जो है वो ऑर्डर करता है पेमेंट करने के लिए। It is an unconditional order, कोई कंडीशन नहीं लगती, पेमेंट करनी पड़ेगी।
Order contain a certain amount to be paid, उसमें यह भी लिखा होता है कुछ अमाउंट पे करना है। Must be signed by the maker, उसके नीचे साइन करता है। The date of payment should be certain, yes जो पेमेंट की डेट है वो निश्चित होती है कब करना है payment. Amount must be payable either to a certain person और his order to the bearer of the bill of exchange. जो अमाउंट है वो जो तो या तो लिखने वाला जो व्यक्ति है उसका बीरर है उसको पे करना पड़ेगा, या जिसके नाम पर उसको इंडोर्स या ट्रांसफर कर दिया उसको वो अमाउंट पे करना ही होगा। These are the features of bills of exchange. और स्टूडेंट्स आगे बात करते हैं, जो Bills Of Exchange है इसमें तीन पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं, तीन तरह के व्यक्ति देखने को मिलते हैं जो इस सारे प्रोसेस में इन्वॉल्व होते हैं। One is a drawer. Drawer, bill of exchange is drawn upon the buyer और debtor by the seller और क्रेडिटर। ये ध्यान रखना, जो बिल, ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है। drawer को मैं बताता हूं क्या है। जो Bills Of Exchange है ये ड्रा किया जाता है अपॉन द बायर, खरीदार के ऊपर, या जिसको हम डेटर्स कहते हैं। मान लो हमारा बिजनेस है, जो हमारे खरीदार हैं अगर हमसे वो क्रेडिट परचेज करेंगे कुछ तो वो हमारे डेटर्स बन जाएंगे। तो हम कह सकते हैं हमारे जो बायर और डेटर बाय द सेलर, हम कौन हो गए बिजनेसमैन, हम सेलर हो गए, जिसको हम क्रेडिटर्स कहते हैं। जो हमारे डेटर्स हैं उनके लिए हम उनके क्या हैं, क्रेडिटर्स, जिनको उन्होंने पैसे देने हैं। डेटर्स वो होते हैं जिनसे हमने लेने हैं। Bills Of Exchange डेटर के द्वारा, डेटर के लिए ड्रा किया जाता है, डेटर को ऑर्डर किया जाता है बाय द सेलर और creditor. Drawer is the person who makes and draws the bill, जो बिल को बनाता है उसको drawer कहते हैं। The drawer is to receive the money from the debtor. Drawer वो व्यक्ति होता है जिसने डेटर से या अपने कस्टमर से, जिसको उसने सेल की हैं चीजें, उसने अपनी चीजों को बेचा है, उससे पैसे लेने हैं। तो समझ लगा, drawer वो व्यक्ति है, वो बिजनेसमैन है जिसने भाई सेल की है, तो वो जिससे पैसे लेने हैं, अगर उसको उधार सेल की, अगर तो कैश सेल कर दी तब तो Bills Of Exchange का कोई मतलब ही नहीं है। जब क्रेडिट सेल हो रही है, ये बात ध्यान से सुनो भाई, जब क्रेडिट सेल हो रही है, कोई व्यक्ति ने कहा मैं तीन महीने बाद पैसे दूंगा, is there any documentary proof? वो देगा या नहीं देगा? Yes, bill of exchange is a documentary proof, क्योंकि जो drawer है वो उसको ऑर्डर करेगा कि आप इतने पैसे इतनी डेट को दोगे। drawer कौन होता है? बेचने वाला, जिसने सेल की, और जिसको लिए Bills Of Exchange लिखा जाता है, जिसको ऑर्डर किया जाता है कि पैसे कोई पेमेंट करेगा, वो है बायर और द डेटर, जो बिजनेस का डेटर है।
आगे बात करते हैं इससे आगे बढ़ के जो दूसरी पार्टी इसमें इन्वॉल्व होती है, that is a drawee. Drawee is the person on whom the bill of exchange is drawn. Yes, जिस पर यह लिखा जाता है, जिसके लिए लिखा जाता है, जिसको यह ऑर्डर दिया जाता है, उसको ड्राई कहते हैं। So drawee is the person who is who is the purchaser of goods, जिसने वस्तुएँ परचेज की हैं और क्रेडिट परचेज की हैं, ये ध्यान रखना। The drawee is also called acceptor. इसका मतलब मैं समझाता हूं क्योंकि ड्राई को एक्सेप्टर भी कहते हैं। जब drawer ड्राई को ये Bills Of Exchange लिख के देता है कि आप इतना अमाउंट पे करोगे, तो ड्राई उस पर अपनी एक्सेप्टेंस देता है, एक्सेप्टेड वर्ड लिखकर। ध्यान रखना, उस पर एक्सेप्टेड लिखकर नीचे साइन करके कहता है यस मुझे ये मंजूर है। एक्सेप्टेड का मतलब ये हुआ कि मैं ये पैसे दूंगा। This process is known as acceptance of bills of exchange. जब ये सारा काम हो जाता है, ड्राई भी लिख देता है कि मैं पेमेंट करूंगा, तो एक्सेप्ट कर लेता है उसको, तो वो सारे प्रोसेस को हम acceptance of bills of exchange कहते हैं। और जब Bills Of Exchange एक बार एक्सेप्ट हो जाता है तो ये एक लीगल डॉक्यूमेंट बन बन जाता है। अब इसके बाद ड्राई इस बात से इनकार नहीं कर सकता कि उसने पैसे नहीं देने थे। After that drawee binds to honour the bill on due date, ये मैं बता चुका हूं। फिर उसका कानूनन रूप से मजबूरी है कि Due Date को वो पैसे देगा ही देगा। तो स्टूडेंट्स बात करते हैं आगे तीसरी party payee. The person to whom the payment is made, वो व्यक्ति जिसको फाइनल में पैसे दिए जाएंगे वो payee होता है। Maximum cases drawer is the payee when he keeps the bill till the date of maturity with himself. जब drawer अपने पास ही बिल रखे तो drawer ही payee होता है, उसको ही पैसे मिल रहे हैं। आप सोच लेंगे, सोच रहे होगे प्लस वन के लेवल पे हम, हमारे दिमाग में ये बात आती है अपने पास नहीं रखेगा तो क्या करेगा। ये मैं आपको बता दूं, जब हम फाइनेंस, जब हम न्यूमेरिकल अकाउंटिंग ट्रीटमेंट के रिगार्डिंग क्वेश्चंस करेंगे तो हम देखेंगे कि जो drawer है अगर उसने आगे किसी को पैसे देने हैं तो सेम Bills Of Exchange आगे ट्रांसफर कर देता है, जिसको इंडोर्समेंट ऑफ बिल कहते हैं। इसके बारे में हम नेक्स्ट जो वीडियोस हैं उसमें इसके बारे में डिटेल में बात की हुई है। जब वो इंडोर्स कर देता है, जो उसके अपने क्रेडिटर हैं जिसको हम endorsee कह रहे हैं, तो payee वो endorsee बन जाता है। तो तीन पार्टीज हो गई हैं Bills Of Exchange वालों। कौन कौन सी? Bills Of Exchange का जो सारा प्रोसेस है वो कहां से है? Drawer, drawee and payee. जो payee और drawer है वो एक ही भी हो सकते हैं, दो अलग-अलग व्यक्ति भी हो सकते हैं। Drawer जिसने पैसे लेने हैं, बिल लिखने वाला ये ऑर्डर करता है ड्राई को पेमेंट करने के लिए, ड्राई उसको एक्सेप्टेंस कर देता है, drawer को वापस कर देता है, तो drawer अपने पास रखता है तो पैसे इसी को मिल जाएंगे। अगर drawer ने किसी थर्ड पार्टी को अपना Bills Of Exchange endorse कर दिया, आगे उसने किसी के पैसे देने थे, तो ड्राई उसको पेमेंट कर देगा जिसको उसने इंडोर्स किया था, तो वो पार्टी payee बन जाएगी, अदरवाइज payee drawer रहता है। ये ध्यान रखना भी।
तो फाइनली अगर हम ब्रीफ में जानने की कोशिश करें कि तीनों पार्टीज फाइनली कौन कौन सी हैं, parties of bills of exchange. Drawer कौन है? The person who issues the bill of exchange, जो बिल को इशू करता है, बिल को लिखता है, मेकर ऑफ द बिल, उसको drawer कहते हैं। ड्राई क्या है? The person to whom the bill of exchange issued, जिस पर बिल ऑफ, जिसके लिए बिल ऑफ एक्सचेंज इशू किया जाता है, जिसको ऑर्डर किया जाता है पेमेंट करने के लिए, उसको ड्राई कहते हैं। payee कौन है? The person to whom payment is made, जिसको फाइनली पेमेंट कर दी जाती है उसको क्या कहते हैं? payee. बिल ऑफ एक्सचेंज की पेमेंट जिसको करनी है। क्लियर? तो स्टूडेंट देखते हैं एक format of bill of exchange. हम मान लेते हैं दो बिजनेसमैन हैं, एक है बिजनेसमैन विकास, एक है निश्चय। हम अजम्पशन करके चलते हैं तब ये फॉर्मेट समझ आ जाएगा। अब विकास ने निश्चय को सेल की, क्या की है? सेल, क्रेडिट सेल की, पैसे निश्चय बाद में देगा। अब उसने कहा मैं आपको जो पांच हजार रुपए देने हैं तीन महीने बाद दूंगा, पंद्रह अगस्त 2016 का दिन था। तो अब जो विकास है वो drawer बनकर बिल लिखता है, बिल ऑफ एक्सचेंज लिखता है। क्या लिखा है उसमें ध्यान से, न्यू दिल्ली पंद्रह अगस्त 2016 टू विकास को उसने लिख के भेजा। क्या लिखा? Vikas, three months after date pay to me. इस डेट के बाद जो भी बिल ऑफ एक्सचेंज की डेट होगी लिखने की, उसके तीन महीने के बाद मुझे और माई ऑर्डर या मेरे ऑर्डर के अनुसार the sum of rupees fifty thousand only pay to me, मुझे पे करे या मेरे ऑर्डर अनुसार पांच हजार रुपये पे करे तीन महीने के बाद, फॉर द वैल्यू रिसीव्ड। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, जिसका मूल्य तुम पहले प्राप्त कर चुके हो। मूल्य प्राप्त करने का मतलब उतने मूल्य की वो वस्तुएं परचेज कर चुके हैं। कौन? विकास। नो, जो निश्चय है, नो टू यहां नहीं लिखना, ये ध्यान रखना। जो विकास है न्यू दिल्ली वाला, ये बिल ऑफ एक्सचेंज लिख रहा है, ये drawer है, ये बिल ऑफ एक्सचेंज लिख, जो drawer है ये ऑर्डर कर रहा है किसको? निश्चय को। निश्चय को जब ऑर्डर किया कि आपने तीन महीने के बाद पांच हजार रुपए देने हैं जिसका मूल्य तुम प्राप्त कर चुके हो, क्योंकि आपने वस्तुएं परचेज की होंगी, मूल्य प्राप्त होने का मतलब ये होता है वैल्यू रिसीव्ड। तो जब उसके पास, निश्चय के पास बिल ऑफ एक्सचेंज पहुंचेगा, वो उस पर एक्सेप्टेड शब्द लिखकर अपने साइन कर कर अपनी एक्सेप्टेंस दे देगा कि यस आई विल पे। इसका मतलब यही हुआ एक्सेप्टेड का। तो इस ढंग से ये एक लीगल डॉक्यूमेंट बन जाएगा। That is the formal formal format of bills of exchange. ये एक एग्जाम्पल है, ये ध्यान रखना भी। विकास drawer है, निश्चय कौन हो गया? ड्राई। अब payee कौन होगा? अगर विकास अपने पास ही बिल ऑफ एक्सचेंज रखता है, किसी और को आगे एंडोर्स नहीं करता, तो विकास ही क्या बन जाएगा? payee, क्योंकि फाइनल पेमेंट भी इसको मिलने वाली है।
तो स्टूडेंट ड्यू, अब इसमें बड़ी बात आई, जिस दिन बिल की पेमेंट की जाती है उसे हम Due Date या डेट ऑफ मैच्योरिटी कहते हैं। Due Date की बात करते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट इशू होता है ये Bills Of Exchange में। Due date, it's a date on which the payment is expected और ड्यू, जिस दिन पैसे मिलने हैं उसको हम Due Date कहते हैं। Due Date कैलकुलेट कैसे करते हैं, how to calculate due date in bill of exchange. For this add 3 days to the period of bill. जो बिल के पीरियड है उसमें 3 दिन और ऐड कर दिए जाते हैं। These 3 days are known as days of grace. इसको ध्यान रखें, कई बार पूछ लेते हैं days of grace क्या होते हैं। जो 3 दिन Bills Of Exchange की Due Date में ऐड किए जाते हैं उन दिनों को हम days of grace कहते हैं। समझ लगा? उन 3 दिनों को ऐड करने के बाद जो डेट बनती है उसको हम Due Date और डेट ऑफ मैच्योरिटी कहते हैं। भाई बिल मैच्योर हो गया, उसकी पेमेंट होनी है उस डेट को। समझ लगा? मान लो किसी बिल की 3 महीने बाद डेट बन रही है 25 मार्च, तो 3 दिन उसके ग्रेस में ऐड हो जाएँगे उसके अंदर, तो 28 मार्च Due Date और maturitydate बन जाएगी। समझ लगी ये बात मेरी? यस स्टूडेंट्स, आगे बात करते हैं इसके बारे में। How to calculate due dates. Due dates calculate कैसे करते हैं, आपको कैलकुलेट करना सिखाते हैं कुछ क्वेश्चंस में एग्जांपल्स लेकर, क्योंकि मेन क्वेश्चंस में ये एक माइनर इशू बन जाएगा, हमें फटाफट कैलकुलेट करनी आनी चाहिए। मान लो एक डेट ऑफ बिल जो लिखा गया था Bills Of Exchange, वो 24 मई 2019 को लिखा गया था। एक मंथ के पीरियड के बाद उसकी पेमेंट होनी थी, तो नेचुरली एक मंथ के बाद 24 जून होना चाहिए था, पर 3 दिन ग्रेस के ऐड होंगे तो क्या बन गया 27 जून। समझ लगा? That is due date. मान लो एक डेट ऑफ बिल 31 जनवरी थी, एक महीने का पीरियड था, तो 31 जनवरी के बाद एक महीना जनवरी के बाद कौन सा हो गया, फेब का हो गया। अब फेब के महीने में 2020 में जब 3 दिन ग्रेस के जोड़ेंगे तो 3 मार्च बन गया भाई, ध्यान रखो इसको। अब 1 दिसंबर 2019 है, मान लो 3 महीने का पीरियड है, ध्यान से 1 दिसंबर है, 3 महीने का पीरियड है, 1 दिसंबर के बाद 3 महीने 1 जनवरी, 1 फरवरी, 1 मार्च बन गया, 3 दिन ग्रेस के तो 4 मार्च डेट आ गई। 29 अप्रैल 2019 पीरियड जो है 60 डेज है। ये जब डेज आते हैं ना, ये ध्यान से कैलकुलेट करने होते हैं भाई। 29 अप्रैल को बिल की डेट है जब वो लिखा गया, drawer ने लिखा। अब अप्रैल में दिन होते हैं 30, एक दिन तो अप्रैल का हो गया, ये मैंने कैलकुलेट करके दिखाया 60 दिन कैसे निकालने हैं। 31 दिन नेक्स्ट मंथ मई का होता है, मई में 31 दिन होते हैं। अब जून के अगर हम 30 होते हैं, 28 जून को वहाँ 60 डेज पूरे हो रहे हैं, ध्यान से देखो इनको मिला दें तो ये 60 बन गए।
क्योंकि 60 ही दिन है। तीन दिन उसके बाद ग्रेस के जोड़ो, 28 जून में तीन दिन जोड़ेंगे, 29 जून, 30 जून, 1 जुलाई, तो 1 जुलाई है वो क्या बन जाएगी इसकी Due Date, 1 जुलाई 2019। अब एक बिल मान लो कोई और है 31 अगस्त 2019 का हो, मान लो पीरियड ऑफ बिल पेमेंट का 30 दिन हो, तो 31 अगस्त के बाद अगर हम 30 दिन जोड़ें तो वो बन गया 30 सितंबर, सितंबर के होते भी 30 हैं, तो 3 दिन ग्रेस के, अगले 3 दिन के बाद क्या आ जाएगा 3 अक्टूबर, तो Due Date बन गई 3 अक्टूबर 2019। इस ढंग से Due Date कैलकुलेट करते हैं। पर Due Date के रिगार्डिंग कुछ टेक्निकल बातें हैं, उनको सीखना बड़ा जरूरी है, उसमें जनरली गलतियां हो जाती हैं। Very important issue, if emergency holiday has been declared on due date, the due date will be one day later, including the days of grace. Yes, ये ध्यान रखना। जब हमने Due Date अनाउंस की कि ये बन गई, पता है Bills Of Exchange की Due Date ये है, 3 दिन ग्रेस जोड़ने के बाद, और उस दिन अचानक इमरजेंसी हॉलीडे डिक्लेयर हो जाए, तो जो Due Date या मेच्योरिटी डे कहाएगा वो नेक्स्ट डे होता है, ये ध्यान रखना। जो मैच्योरिटी डेट कहलाता है ना वो नेक्स्ट डे होगा फिर Due Date के, अगर इमरजेंसी हॉलीडे होगी। Next one, if on due due if due date falls on Sunday और gazetted holiday, the due date will be the one day earlier. Yes, अगर 3 दिन ग्रेस की ऐड करने के बाद Due Date संडे को या नेशनल हॉलीडे गजेटेड हॉलीडे है उस दिन बैठ रही है, तो Due Date उससे एक दिन पहले की गिनी जाएगी। ये ध्यान रखना भी दोनों बातें। और इसके रिगार्डिंग भी कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। Yes, how to calculate due dates, date of bill, period and due date. 23 अक्टूबर 2019 एक बिल लिखा गया, drawer ने लिख दिया, 3 महीने का उसमें पीरियड था, 3 महीने बाद पेमेंट करोगे, तो अब Due Date निकालते हैं। 23 अक्टूबर के बाद 3 महीने गिनो, 23 नवंबर, 23 दिसंबर, 23 जनवरी, 3 दिन ग्रेस के 26 जनवरी। अब यहाँ 25 जनवरी क्यों लिखा है? क्योंकि हमें पता है जो 26 जनवरी होती है वो हमारा नेशनल हॉलीडे है। समझ लगा? क्योंकि उस दिन हमारा गणतंत्र दिवस होता है, 26 जनवरी की छुट्टी होती है, गजटेड हॉलीडे। तो 25 जनवरी क्या बन गई Due Date. 27 नवंबर 2019, मान लो एक बिल और है जो 27 नवंबर को लिखा था, पीरियड 3 महीने है, तो 27 नवंबर के बाद 3 महीने क्या बन गए? 27 दिसंबर, 27 जनवरी, 27 फरवरी। ओके, अब फरवरी में कौन कितने दिन बच गए? 2, क्योंकि 2020 है।
2020 में फरवरी के कितने दिन होते हैं? उनतीस, क्योंकि लीप ईयर है। तो कितने बन गए? दो दिन बचे थे दो फरवरी के, पर ग्रेस के तीन दिन जोड़ने हैं तो फर्स्ट मार्च बन गई Due Date. आगे है एक बिल मान लो 12 जुलाई 2019 को लिखा गया तीन महीने के लिए। 12 जुलाई के बाद सोचो 12 अगस्त, 12 सितंबर, 12 अक्टूबर। ओके, 12 और तीन कितने बन गए? 15। 15 अक्टूबर होना चाहिए था, पर यहाँ तो 16 लिखा हुआ है। नीचे ध्यान से देखो, मान लो हमने माना कि लेट फिफ्टीन अक्टूबर को इमरजेंसी हॉलीडे डिक्लेयर कर दिया गवर्नमेंट ने, तो Due Date कितनी बन जाएगी? 15 की जगह 16 अक्टूबर बन जाएगी। समझ लगा? आगे 25 दिसंबर 2018, दो महीने की पीरियड है। 25 दिसंबर के बाद दो महीने, 25 जनवरी, 25 फरवरी, तीन दिन किसके ऐड हो गए उसके? ग्रेस के। 25 और 3 कितने बन गए? 28 फरवरी 2019। इस ढंग से हम जब मेजर क्वेश्चंस करेंगे, बड़े न्यूमेरिकल क्वेश्चंस, उसमें Due Date ऐसे निकालते हैं और ये माइनर इशू बन जाता है, इसलिए ध्यान से इनको सीखना बड़ा। सो स्टूडेंट्स बात करते हैं जब Bills Of Exchange का कॉन्सेप्ट हो रहा है, एक होता है Promissory note, प्रॉमिस से वर्ड बना है जिसमें प्रॉमिस होता है ना वादा करना, Promissory note भी एक तरह से वादा करता है। पर इसमें ध्यान रखना जो Bills Of Exchange होता है इसमें जो drawer है वो ऑर्डर करता है परचेज करने वाले को, आपने मुझे पेमेंट करनी है इतनी डेट के बाद इतनी अमाउंट। Promissory note में सारा रिवर्स है काम। Promissory note में क्या होता है, जो Promissory note या प्रॉमिस करने वाली पार्टी है वो प्रॉमिस करती है कि मैं इतने पैसे इतनी पर्टिकुलर डेट के बाद पे कर दूँगी या कर दूँगा। Promissory note is a legal और financial tool declared by party. Party declare करती है, प्रॉमिस करती है, promising another party to pay the debt on a particular day के जो पैसे आपके देने हैं मैं एक खास दिन को दे दूँगा। It is a written agreement signed by the drawer. इस drawer इसमें साइन करता है with the promise to pay the money कि मैं पैसे दे दूँगा ऑन अ स्पेसिफिक डेट और व्हेनेवर डिमांडेड, एक खास डेट को या जब भी उन्होंने कहा हो उस डेट को वो पेमेंट कर देगा। अब drawer का मतलब बिल्कुल लिखने वाला है भाई, क्योंकि हमने Bills Of Exchange में भी drawer कहा था, यहाँ पर लिखने वाला पे करने वाला है, जबकि Bills Of Exchange में drawer लिखने वाला कौन था, जिसने पैसे लेने हैं। ये ध्यान रखना, ये उससे बिल्कुल रिवर्स है। तो स्टूडेंट्स आगे बात करते हैं, Bills Of Exchange में पार्टीज थी, parties of promissory note कौन सी है? मेकर, उसको लिखने वाला, drawer. Maker of the maker is the person who makes and signs the note, promissory note को जो बनाता है उस पर साइन करता है। He agrees to pay the amount on date of maturity, वो सहमति जताता है कि यस मुझे आपको इतने पैसे इतनी डेट को देने हैं, प्रॉमिस करता है वो। दूसरी पार्टीज में जो इन्वॉल्व होती है वो है फिर payee और drawee. The person in whose favour the promissory note is drawn is called drawee और payee. जिसके हक में ये Promissory note लिखा जाता है, जिसको ये वादा किया जाता है, उसको payee या drawee कहते हैं। इसमें दो ही पार्टीज हैं, ध्यान रखना, payee और drawee एक ही बात है, क्योंकि लास्ट में पेमेंट किसको हो जानी है, drawee को। ओके, क्लियर हो गया अभी? यस।
Format of promissory note, इसमें ध्यान रखो, मान लो हमारे पास दो ही पार्टी हैं, इसका Format देखो, एग्जांपल लेके चलते हैं। दो पार्टी हैं, सनी कुमार, सनी ने पैसे देने हैं, पैसे किसको देने हैं? मलिक कुमार को। सनी Promissory note लिख रहा है, दैट इज अ drawer और मेकर, वादा कर रहा है वो मलिक कुमार को कि मैं आपको पेमेंट कर दूँगा। किसके द्वारा? Promissory note के द्वारा। क्या प्रॉमिस कर रहा है वो? Four months after date I promise to pay Shri Malik Ram और order a sum of rupees five thousand only for the value received. Yes, मैं श्री मलिक राम को पांच हजार रुपये दे दूँगा चार महीने की Due Date के बाद, इस डेट के अकॉर्डिंगली, तीस नवंबर के अकॉर्डिंगली, जो भी चार महीने के बाद बनेंगे वही तीन दिन ग्रेस के ऐड करके वो पैसे मैं पेमेंट कर दूँगा उस मलिक राम को या उसके ऑर्डर के अनुसार जिसको भी वो कहेगा, फॉर द वैल्यू रिसीव्ड, जिसके लिए मुझे वैल्यू मिल चुकी है, मतलब मैं आपसे ले चुका हूं, चाहे वो पैसे वस्तुएँ ले चुका हूं जिसके मैंने पैसे देने हैं। टू मलिक राम, माल रोड पटियाला, उसको वो भेज देगा। इसमें कोई एक्सेप्टेंस नहीं होती क्योंकि इसमें तो जो लिखने वाला है उसने खुद ही पैसे देने हैं, इसमें एक्सेप्टेंस कैसी, वो खुद ही प्रॉमिस कर रहा है इसका। ये है Format of promissory note. जल्दी से बात करते हैं Bills Of Exchange के वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट में, जिसमें हमने देखा कि Bills Of Exchange और Promissory note क्या है, फिर इनमें बेसिक डिफरेंस क्या है। Yes, number of parties, only two parties, maker of the promissory note and the payee. There are three parties, drawer, drawee and payee. अगर Bills Of Exchange के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, मेकर एंड द payee, इसके बेस पे अगर इनमें हम Promissory note और Bills Of Exchange में डिफरेंस करें, maker can not be the payee, इसमें जो मेकर है बनाने वाला वो payee नहीं हो सकता, जबकि Bills Of Exchange में drawer and payee may be one, दोनों एक ही हो सकते हैं अगर उसने आगे इंडोर्स नहीं किया। जबकि तीसरा डिफरेंस जो इनमें है, जो Promissory note है that is promise to make payment, Bill of exchange का order for making the payment, कि आप पेमेंट करो उसका एक हुक्म दिया जाता है, इसमें वादा किया जाता है कि पेमेंट कर दूँगा Promissory note में। एक्सेप्टेंस क्या है? Promissory note में किसी टाइप की कोई एक्सेप्टेंस की जरूरत नहीं होती, क्योंकि जिसने पेमेंट करनी है वो खुद ही लिख रहा है, वो पे करने का वादा करता है साइन करके। Drawer is the creditor, क्योंकि drawer क्रेडिटर है, so it's must be accepted by the drawee before presenting to the payment. Yes, फिर उसमें drawee की एक्सेप्टेंस बड़ी जरूरी है, जिसमें वो मानता है कि यस मैंने इतने पैसे आपको देने हैं। Bills Of Exchange के केस में लाइबिलिटी की बात करें, the liability of maker is primary and absolute. Yes, जो मेकर है उसकी जो लाइबिलिटी है वो प्राइमरी है और एब्सोल्यूट है, जबकि liability of drawer is secondary and conditional. उसकी जो लाइबिलिटी है drawer की Bills Of Exchange के प्रति, यस, वो क्या होती है, Secondary and conditional. Notice of dishonour, no notice is necessary to the maker. जब अगर डिसऑनर हो जाता है तो उसके रिगार्डिंग नोटिस की जरूरत नहीं है। Notice of dishonour must be given by the holder. इसमें जिसके पास भी Bills Of Exchange होता है उसमें डिसऑनर का नोटिस जरूरी है। ये बातें दोनों आपको कंफ्यूज कर रही होंगी। यस, ये मैं आपको बता दूं, जब नेक्स्ट वीडियोस इसके रिगार्डिंग न्यूमेरिकल या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट के रिगार्डिंग हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करेंगे तब आपको ये और क्लियर हो जाएंगी। यस, तो students I think the whole concept is quite clear. Bill of exchange की जो जितने भी बेसिक कंटेंट थे मैंने उनके बारे में बताया। अगर आपका कोई इशू है नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट दें। इस चैनल पर बहुत सी वीडियोस ऑलरेडी कॉमर्स से रिलेटेड, ACCOUNTANCY से रिलेटेड स्पेसिफिकली और इकोनॉमिक्स, मोटिवेशनल वीडियोस, सब वीडियोस इस चैनल पे हैं। बहुत सी और आती रहेंगी, उनको भी देखते रहिए। आने वालों का इंतजार, आने वाली जितनी वीडियोस हैं उनका इंतजार कीजिए। Thank you very much.